चटाई के बाद चुने गए इन अच्छे कंदों का अच्छी तरह से उक्चार करना चाहिए इन बीजों का उक्चार करने के लिए सबसे पहले किसी नाद या ड्रम में 20 लिटर पानी ले और उसमें 40 ग्रम मैंको जेब पाउडर जिसे M45 भी करते हैं को मिला कर अच्छी तरह से उसका गोल बना ले इसके इस्तमाल से जुलसा नामक रोग से काफी हद तक पचाओ होता है इस गोल में 10 किलो आलू के बीज को डाल कर 15 मिनट के लिए छोड़ देना चाहिए 15 मिनट के बाद इन बीजों को गोल से बाहर निकाल कर किसी साफ जूट के बोरे या चादर पर फैला देना चाहिए अब इसी गोल में 10 किलो बीज और डाले और फिर उसे 15 मिनट के लिए छोड़ दे इस गोल का इस्तमाल बीज उपचार के लिए केवल दो बार ही करना चाहिए दो बार प्रयोग करने के बाद उस गोल को फेक कर नया गोल बनाना चाहिए अंकुरित कंदो को M45 के गोल में डाल कर उपचार करने के बाजाए कंदो को एक प्लास्टिक या जूट के चादर पर पतली तह बना कर फैला ले और इस पर M45 के घोल का छिड़काव स्प्रेयर द्वारा कर कंदो को पूरी तरह तर बतर कर ले और इसे आधे घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दें फिर आगे के उपचार के प्रिक्रिया करें अब जिस बीच को आपने घोल से बाहर निकाला था उसकी सता से थोड़ा पानी सूख जाए लेकिन उसमें हलका गेलापन हो तो उस पर 40 ग्राम PSB पाउडर और 40 ग्राम अजेटो वैक्टर पाउडर को बारी बारी से उस पर छिड़क कर और अच्छी तरह से उस पर मिला ले PSB को मिलाने से आलू की फसल की जड़ मजबूत होता है और इससे कंदो को बढ़ने के लिए जरूरी पोशक तत्व भी मिलता है इसी प्रकार अजेटो वैक्टर से बीज को उपचारिद करने से पोधो को नाइट्रोजन मिलता है जिससे पोधो का सही विकास होता है और कई बीमारियों से इसका बचाओ भी होता है अंत में 60 ग्राम ट्राइकोडर्मा को 10 किलो बीज पर इस तरह से छड़क कर मिलाएं कि हर कंद पर 4 तरप से उसकी एक परत जम जाए ट्राइकोडर्मा एक जैविक फफुंग्दी नासक होता है जो आलू की फजल को कई तरह की बीमारियों विशेसकर जुलसा से बचाता है तथा इससे कंदो का अंकुरन भी अच्छा होता है और पौधे भी स्वस्थ होते हैं इसके बाद इसे आधे घंटे तक किसी चायदार जगह में सुखाएं उपचार की ये सारी प्रक्रिया किसी चायदार जगह पर करनी चाहिए और इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि उपचारित कंदो को धूप में न रखें और नहीं इसे दुबारा बोरे में भरें इन उपचारित कंदों को किसी कमरे में जहाँ ज़्यादा रौष्णी नहीं हो, किसी नाद या फिर बड़ी टोकरी में नीचे और उपल पुवाल से अच्छी तरह से ढख कर रख दें अगले 5-6 दिनों में इसमें अंकुरन आने लगेगा बीच-बीच में हमें इसकी अंकुरन की जाच करते रहना चाहिए अंकुरन आते ही उस बीच को खेत में लगा देना चाहिए ध्यान रहे कि अगर कंदों में पहले से ही अंकुरन निकल चुका हो तो उसे अंकुरन के लिए रखने की ज़रूरत नहीं है इन्हें उपचार करने के एक दो घंटे बाद सीधे बुवाई के लिए ले जा सकते हैं इस प्रकार आप भी अपने बीज का सही चुनाव यह उसका विधी प्रुवक को उपचार करके उसे कई बीमारियों से बचा सकते हैं